उत्तर प्रदेश के नोईडा से मुजफर पुर जा रहे एक लगजलिकार में सवार देवर भावी को सराब की बल खेप के साथ गिरफतार कर लिया गया है। पुत्र को भी अपने साथ लिया था। उसकी कोशिश थी कि पुत्र के सहारे ही वह तसकरी में काम्याब हो जाए। लेकिन उत्पाद निरिक्षक दिलिप कुमार सिंग ने उनके मनसूबों पर पानी फेर दिया गया। शराब की बोतले बरामद होते ही। महिला और पुरुस दोनों को हिरासत में ले लिया गया, उनसे फूश्टाच की गई। तो उन्होंने बताया कि यह खेप वह नोईडा से लेकर मुझः फर जा रहे थे। पकड़े गया अभ्युक्तो से पूश्टाच कर यह भी पता लगाए जा रहा है कि सराब तसकरी के इस नेटवर्क में उनके अत्रिक्त और कौन-कौन लोग शामिल है। साथ ही वहन के निबंधन संख्या के अधार पर वहन के मालिक का भी पता लगाए जाने की कोशेश की जा रही है। अंदर ही उन्होंने शराब की यह तीसरी बल खेप बरामत की है। पकड़े गए अब युक्तो ने क्या कुछ बताया आईए सुनते हैं। यह उन्हों